दोस्तों, कभी-कभी हमारा कंप्यूटर किसी ड्राइवर के अपडेट ना होने की वजह से बहुत ही स्लो हो जाता है और कुछ ना कुछ errors का भी सामना करना पड़ता है। आइए इन सभी errors को ऑनलाइन फिक्स करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको टाइप करना है driverpack solution online. यहाँ जो पहला लिंक आएगा उस पर क्लिक करें। अब यहाँ ग्रीन बटन पे क्लिक करना है जिस पे लिखा है इंस्टॉल ऑल रिक्वायर्ड drivers. इस पे क्लिक करेंगे तो एक छोटा सा सेटअप डाउनलोड करने को मिलेगा। अब इस सेटअप को रन कर दें। आपके सिस्टम में जो भी drivers की ज़रूरत होगी वो सारी की सारी ऑनलाइन अपडेट होने लगेगी। यहाँ आपको थोड़ी देर वेट करना है। अब आप देख सकते हैं ड्राइवर इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। अब आपको कुछ एक्स्ट्रा प्रोग्राम्स मिलेंगे जिसे चाहें तो आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ कुछ नहीं करना है। इस ऑप्शन से आपका सिस्टम फ्री हो जाएगा। यहाँ आप तीनों ऑप्शन को चेक करके क्लीन अप पे क्लिक करें। हाँ तो दोस्तों, आपका कंप्यूटर अब पूरी तरह से अपडेटेड हो गया है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया हो, और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी नए टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो अपलोड होगी आपको उसका Notification ज़रूर मिले। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।